हाई फ्रेंट्स इस वीडियो में हम क्विकली सीखेंगे कि कैसे एक IT हाडवेर और नेट्वरकिंग एस्पिरेंट या फ्रिशेर स्टूडेंट अपने नौकरी प्रोफाइल में अपनी अकम्पलिश्मेंट को मेंचिन कर सकता है तो आप देख सकते हैं आपर स्क्रीन में अकम्पलिश्मेंट का ओप्शन आ रहा है आप देख सकते हैं इसमें बहुत सारे डिटेल दिये हुए हैं पहला जो ऑप्शन दिया हुआ है वो है ओनलाइन प्रोफाइल का यहाँ पर एड का ओप्शन है आप इस पर क्लिक करेंगे तो देखें आपको option दे रहा है कि आप अपने LinkedIn profile का link यहाँ पर mention कर सकते हैं आप URL पेस्ट कर सकते हैं और आप चाहें तो description भी mention कर सकते हैं मैं आपको बताना चाहता हूँ अगर आप अपने नौकरी profile में अपने LinkedIn profile का link mention करते हैं और आपका profile बहुत अच्छे से बना हुआ है तो फाइदा होता है आपको आपके पास interview opportunities आ सकते हैं आप अपना कोई project बनाते हैं तो आप उसे github पर भी update कर सकते हैं आप देख सकते हैं आप वर्क टाइटल लिख सकते हैं URL mention कर सकते हैं कब से कब तक की duration थी वो mention कर सकते हैं और इसके साथ में description भी दे सकते हैं अगर आप currently किसी पर किसी प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हैं तो आप वो भी mention कर सकते हैं और finally description लिखकर अपने इस detail को save कर सकते हैं मैं आपको बताना चाहता हूँ बहुत सारे IT के student, computer science के student, बहुत सारे data engineering के, cloud computing के और बहुत सारे techies basically github पर अपना profile बनाते हैं तो आप भी बना सकते हैं इसके बाद देखिए अगर आपने कोई white paper या research publication किया हो मतलब अगर आपका उस तरफ ध्यान हो तो आप वो भी mention कर सकते हैं यहाँ पर add का option है आप यहाँ पर detail mention करके अपना detail share कर सकते हैं इसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर presentation का भी option दिया हुए अगर आपने कोई बहुत ही amazing presentation बनाई है जो कि IT networking से related है या network security, network management, network configuration या related field से associated है तो उससे related भी आप यहाँ पर presentation का link share कर सकते हैं यह एक बहुत अच्छा option है जिससे आप बता सकते हैं कि केवल आपने पढ़ाई नहीं किये आप इसके अलावा बहुत सारी activities में involved रहे हैं और यह आपकी profile को बहुत robust बनाता है बहुत strengthen करता है जिससे आपके पास interview opportunities आने के chances बढ़ जाते हैं last में देखिए आप यहाँ पर patent भी mention कर सकते हैं अगर आपने कोई patent कराया हो तो वो भी आप mention कर सकते हैं last but not the least आप देख सकते हैं यहाँ पर certification को option दिया हुआ है तो यहाँ पर अगर आपका कोई certification है like CCNA, CCNP या कोई भी certification है तो वो भी आप mention कर सकते हैं आप देख सकते हैं आप पर certification name, completion ID, URL, validity और यह सारे detail दिये हुए हैं इसको करने के बाद आप इस पर save कर सकते हैं और सबसे अच्छा result आपको इस चीज़ का मिलेगा अगर आप यह detail यहाँ पर share करते हैं और save करते हैं कि आपके profile की through यह communication जाना start हो जाएगा कि candidate CCNA या CCNP certified है और इससे ही आपके पास better opportunities आने के chances बढ़ जाते हैं तो इस तरीके से आप अपने नौकरी profile में अपने accomplishment को mention कर सकते हैं और एक जबर्दस profile बना सकते हैं